दोस्तों यहाँ पे Hdfc bank ने अपना Flipkart Hdfc bank wholesale credit card ला दिया है और ए Card के पीछे काफ़ी लोग भाग रहे हैं। ए Card में ऐसी क्या बात है और ये जो Flipkart Axis bank credit card है, इस Card को लोग ले रहे हैं, अब इसको छोड़ के इसके पीछे भागना चाहते हैं जो HDFC bank Flipkart wholesale credit card आ चुका है। तो इस वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं कि ये जो Hdfc bank का होलसेल क्रेडिट कार्ड आया है, इसमें क्या बेनिफिट है, कितना ज्वाइनिंग फीस है, मेरा ओपिनियन क्या है, क्या इसे लेना चाहिए, एक Card अदर Card से अलग है या नहीं है, सब कुछ आपको हम Details में बताने वाले हैं। अगर आपको जानना है तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके सपोर्ट कर देना और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब के बेल आइकन को ऑन कर देना। सो यहाँ पे ये जो फ्लिपकार्ट सॉरी जो Flipkart H D F C bank wholesale credit card आया है, ये Card जो है काफ़ी लोग बोलते हैं कि ये जो Axis bank Flipkart credit card है इसको टक्कर दे रहा है, बट मैं आपको पहले पूरा Details बता दूं फिर आप बताना टक्कर दे रहा है या नहीं दे रहा है। दोस्तों ये जो क्रेडिट Card है Flipkart H D F C bank wholesale credit card, इसमें दोस्तों आपका पहले ज्वाइनिंग फीस तो नहीं लगने वाला है, बाकी आपका एनुअल फीस आपका चार सौ निन्यानवे रुपीज़ प्लस जीएसटी इसमें ऐड है। अगर आप तीन लाख रुपए खर्च करते हो तभी जाके ये माफ़ होगा, वैसे ये माफ़ नहीं होगा। अप्लाई करने का प्रोसेस आपको नॉर्मल जो अदर क्रेडिट Card में है, Hdfc bank की ऑफिशियल वेबसाइट पे आप जाके अपना Details डालोगे। अगर आप उसके लिए जैसे कि बैंक अगर आपको आ, देखता है कि अगर आप इसके एलिजिबल हैं तो आपको वहाँ पे Card को सिलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा और वहाँ पे आपको बहुत सारे Card मिलेंगे, आप इस Card को सिलेक्ट करके अप्लाई करके ले सकते हो। इसके बाद ये जो Card है, इस Card में आप M I, add money, Paytm to bank transfer, M I में कन्वर्ट करना, सारे फीचर्स जो अदर क्रेडिट Card में आते हैं सारे फीचर्स हैं। आपका जो अदर क्रेडिट Card है सेम वैसे ये भी काम करेगा। इसका भी रेट ऑफ इंटरेस्ट अगर आप प्लान जिसकी बिल पेमेंट नहीं करते हो तो फाइन चार्ज भी आपका सेम है, इसमें कोई चेंजेस नहीं है। आपकी जो उम्र लेने का है आपका 20 प्लस से लेके 60 प्लस तक के बीच में आप इस Card को ले सकते हो। बट यहाँ पे अब सवाल आ चुका है कि एक Card में बेनिफिट क्या है। अगर आप जो है, मैंने Details को यहाँ पे सब ऐड करके रखा है, आप 5% कैशबैक ले सकते हो। एक मंथ में आप कम से कम 2000 से अधिक नहीं ले सकते हो। अगर आप जो है ऑनलाइन जैसे कि bill payment, recharge, gas booking ये सब काम करते हो तो यहाँ भी आपको 5% कैशबैक मिलेगा और आप एक मंथ में ढाई सौ रुपये ले सकते हैं, इससे अधिक नहीं ले सकते हैं। यहाँ पे हर चीज़ की एक सीमा बना के रखी गई है। दोस्तों अब यहाँ पे सवाल आ चुका है कि ये जो Card है, अगर हम ऑनलाइन फ्लिपकार्ट पे, अमेज़न पे, अदर मर्चेंट पे शॉपिंग करते हैं तो यहाँ पे वन परसेंट आपको कैशबैक बताया गया है अनलिमिटेड। बट समय के साथ बैंक शायद चेंज कर दे या कोई पॉलिसी न्यू आ जाए, जैसे फ्लिपकार्ट एक्सिस बैंक आप लोगों ने देखा शुरू शुरू में आया था कि भर भर कैशबैक मिल रहा था, फिर धीरे इसको चेंज करते गए सारे नियम रूल्स। तो हो सकता है भविष्य में शायद चेंजेस हो सके या यही चीज़ रहे। यहाँ पे कुछ चीज़ें और मैं आपको बता दूं, ये जो Card है, ये Card में आपको किसी प्रकार का फ्री वाला सर्विस नहीं है। आपको चार सौ निन्यानवे रुपीस आपको देना पड़ेगा साल में, और आप शुरू शुरू में कोई ज्वाइनिंग फीस नहीं है। अब यहाँ पे आ गया है रिवार्ड पॉइंट का, तो रिवार्ड पॉइंट वही आपका सेम सिस्टम है। इसमें आप जिस टाइप का आपका ट्रांजैक्शन रहेगा उसी बिहाफ पे आपको यहाँ पे रिवार्ड पॉइंट देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे ये चीज़ें आप लोगों ने जान लिया, आपका जो इनकम प्रूफ है वही आपका बीस से पच्चीस हज़ार आपकी सैलरी मंथली होना चाहिए, और आप आईटीआर अगर बेस पे अप्लाई करते हैं तो आपका चार लाख प्लस आपका ऊपर ही आपका आईटीआर होना जरूरी है। चार से पाँच लाख का भी तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो आपका इनकम ब्यौरा में कोई अथवा नहीं है, आपका सिविल स्कोर 750 प्लस के ऊपर ही होना चाहिए, तभी आप इसके लिए बैंक आपकी जिनकी पॉलिसी है उसके अंडर में आएंगे, तभी आपको Card मिलेगा। अब यहाँ पे सवाल मेन पॉइंट की आ गया कि ये जो Card है किसके लिए बना है। ये Card आपके लिए नहीं बना है, मेरे लिए नहीं बना है, ये Card खास उनके लिए बना है जो बिजनेस पर्पस के लिए, जैसे कि मान लो जो ज़्यादा जो है होलसेल में सामान परचेस कर रहे हैं, जैसे फ्लिपकार्ट से ज़्यादा उनका कोई स्टोर है या ऑनलाइन वर्क कर रहे हैं, उनके लिए ये Card प्रकार से बिजनेस Card एक प्रकार से है। तो टोटल इसमें बेनिफिट आपको एक बिजनेस पर्पस के लिए एक प्रकार से ये Card है। बाकी तो आप इसे बिजनेस पर्पस में यूज कर सकते हैं और अदर काम में यूज कर सकते हैं, बट इसमें कुछ अलग चीज़ें इसमें ऐड कर दी गई है। तो यहाँ पे मेरा सलाह क्या है, मेरा एक्सपीरियंस क्या है दोस्तों, अगर आपको ए Card आसानी से मिल जा रहा है विदाउट किसी प्रॉब्लम का तो आप इसे ले लेना, इसे मना मत करना। देखिए भाई फ्री मिल रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, चार सौ निन्यानवे प्लस जीएसटी पाँच साढ़े पाँच छः सौ रुपये अगर आपके जाते हैं तो कोई ज़्यादा नहीं है, ठीक ठाक है, आप इसे ले लेना। अगर आपके पास इनकम है, सैलरी स्लिप है, अच्छा सिबिल स्कोर है तो आप इसे अप्लाई मत करना। इसके बदले आप मिलेनिया Card अप्लाई कर देना, रिगालिया Card अप्लाई कर देना, और भी Card हैं, बट इसको आप गलती से ना अप्लाई करना। रीजन ये है कि इस Card को लेने से ऐसा कोई बड़ा बेनिफिट आपको नजर नहीं आएगा। अब यहाँ पे मेरा सलाह क्या है, मैं क्या आपको अपना सलाह दे रहा हूं दोस्तों। यहाँ पे देखिए काफी लोग इसके बारे में गलत अफवाहें फैलाए हैं, ये Card किसी को नहीं लेना चाहिए। आप इस Card को ले सकते हो, बेस्ट Card है, कोई शिकायत नहीं है। शिकायत सिर्फ एक ही है, अगर आपको इनकम ब्यौरा या सैलरी स्लिप बिहाफ पे अगर आपको अदर Card मिल रहा है तो इसे मत लेना। अगर आपको मिल गया वैसे किसी रीजन से या बैंक आपको दे दिया तो आप इसे ले लेना, कोई इसमें शिकायत नहीं है। बट इतना है कि ये Flipkart Axis bank credit card का मुकाबला नहीं कर पा रहा है। यकीन मानिए, मैं देखो मिलेनिया Card यूज कर रहा हूँ काफ़ी टाइम से, बहुत अच्छा सर्विस है, तो भैया मैं इसको छोड़ के उसके पास तो नहीं जाऊँगा। तो मैंने आपको सब कुछ बता दिया इस वीडियो में, और आप अगर इसको ले रहे हो ओनली नॉर्मल यूज के लिए तो आप इसको मत लेना, मेरा खुद का सलाह है। अगर आपको वैसे मिल गया तो आप इसे ले लेना। तो आप बताना क्या ये जो Card आया है क्या ये सही है, क्या इसका मुकाबला कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा, अपनी राय कमेंट में जरूर देना। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना, मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट कर देना। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।